देश में कोरोना मरीजों का आंकड़ा 46,000 को पार कर चुका है बिशले 24 घंटे में 4900 नए मरीजों की पुष्टी हुई है और 1955 लोगों ने अपनी जान गवाई स्वास्ते वभा की ओर से जारी आंकड़ों के मताबिक देश में कुल मरीजों की संख्या 46,433 पहुँच चुकी है जिसमें 12,728 लोग ठीक भी हुए हैं वहीं 1568 लोग अपनी जान गवा चुके हैं लगतार देश भर में कुरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है संक्रमित मरीजों की संख्या 46,000 को पार कर चुकी है 1568 लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है 12,728 लोग सुष्ट भी हुए हैं सबसे जादा कुरोना की मार महराश्ट को छेलनी पड़ रही है लगतार कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है अब तक 12,728 लोग ठीक भी हुए हैं महराश में कोरोना की सबसे जादा मार देश भर में कोरोना वाइरस का ग्राफ लगतार बढ़ता जा रहा है और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारी समवादाता प्रीट किरन फिलाल फोन लाइन पर जो चुकी है प्रीट देखे चुनावतियां लगतार बहुत बढ़ती जा रही है ऐसे में अभी लॉकडाउन 3.0 भी चल रहा है दिले में किस तरीके से पालना उसके करवाई जा रही है इससे करवाई जाए यह कहा जाए कि इस तरीके से घाटे में जाये ती दिली सरकार उससे करवारता होगा कि इसके साथ दिली सरकार ौते की परिफाई करने के लिए ऑजो लिक्र है उसके 70% आज़ा चार नकार दिया गया है ताकि इससे दिली सरकार को आमदनी से बढ़ सके और जहां तक करोना की पेशिंट की ट्रीटमेंट में इसे मदद मिल सके प्रित एक और चीज में यहां पर आपसे जाना चाहूंगी देखे लगातार कल से जो तस्वीरे सामने आ रही थी शराब के ठेकों के बाहर तो क्या आज भी वैसे ही कुछ तस्वीरे देखने को मिल रही है हाला कि कल तो पुलिस को बल का प्रियोग भी करना पड़ा था जिए बिरकोल आज भी दिली में ऐसे कुछ-कुछ रिलाके हैं लक्षमिलेगर की बात करें तो नहां पर दिली पुलिस ने दुकानों शॉप की बुल्स को इडाय दिये कि अगर सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया गया भी लगती है दुकानों पर तो दिली पुलिस को दुकाने बंद कराने पड़ेगी कर लाटी चार्च करना पड़ा था करोल पाग में जो लंबी दिखाई दिया और आज भी पुलिस का भी मुशक्कत कर रही है सोचल डिस्टेंसिंग का पालन कराने में बावजू जिसकी सटर पीसे दाम बढ़ा दिये गए हैं लोगों की जो कतार हैं वो नहां पर कम नहीं हो रही है इसके बाद इसके बाद इसके बादी के सिरक कारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आंखडे लगतार बढ़ते जा रहा हैं लोगडाउन का तीसरा दौर फिलहाल चल रहा है ऐसे में चुनौतियां बढ़ी है और प्रशासन भी लगतार अपना काम मुस्तैदी के साथ कर रहा है